देश्वर में आज नवरात्र की धूम है और आज से मादुर्गा पंडालों में विराजेंगी मंदिरों में सुभा से ही भक्तों का ताता लगा हुआ है मादुर्गा के सभी मंदिरों में आकरशक साज सज्जा की गई है आपको बता दे नवरात्र का आज पहला दिन है और आज माता के प्रथम स्वरूप माशेल पुत्री की पूजा अर्चना की जाती है यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं मयर के शारदा भवानी के दर्बार से इस वक्त की तस्वीरे जहां विशेश आर्थी की जारी है तो शारदी नवरात्र के पहले दिन माशेल पुत्री की पूजा अर्चना आज की जाती है आपको बता दें कि आज शात्रों के मताबिक नवराज के धरान मादुर्गा की उपासना पूजार्चना करने वाले भक्तों को शुव फलों की प्राप्ती होती है मादुर्गा को प्रसंद करने के लिए भक्त आज से नौ दिन उपवास रखेंगे वरत करेंगे माश्यल पुत्री को आज पहले दिन प्रसंद किया जाएगा कर लो प्रसंद कि लिए भक्त आज से लिए वरत करने से नौ जाएगा कि अज़ खड़का सेगल XP कि अज़पका कुछिया तो तस्वीरे इस वक्त आपके सामने देवास की मा चामुंडा दरवार की है देख सकते हैं आप बड़ी संख्या में भक्तिया पहुंचे हैं जो आज मा के दरवार नहीं पहुंच सकते उनके लिए सीधे ये तस्वीरे बंसल्यूज आपको दिखा रहा है घर बैठे मा के दरशन आप कर सकते हैं नवराद्र के पहले दिन आज मा चामुंडा के दिवने दरशनों का लाब आप घर बैठे ले सकते हैं मेयर के शारदा भवानी के भी दर्शन आपको करवा है देखे विशीष साज सज्जाज माता के दर्बार में की गई है विशीष पूजा अर्चना आज से नौ दिन ये सिलसला इसे तरह से चलेगा तस्वीर आप देख सकते हैं बड़ी संख्या में माचामुंडा के दर्बार में भक्त पहुच रहे हैं दूर दरा से ना केवल मध्यपदेश बलकि माता के दर्बार में पूरे देश से बड़ी संख्या में भक्तों का यांत आता लगता है और आपको बता दे कि आज मा के प्रथम स्वरूप शेल पुत्री की पूजा की जाती है हिमाले की पुत्री हो आती है जाती है इसलिए आज भक्त माता को सफेद चीजे अरपद करते हैं मा का जो भोग बनता है वो भी सफेद बनता है माको वस्र या साड़ी जो चड़ाते हैं वो भी सफेद चड़ाई जाती है सफेद पुष्प अर्पित करना आज बेहत शुब माना जाता है साथी सफेद बर्फिय मिठाई का भोग लगाना आज शुब माना जाता है हलेकि मा के शल्पुत्री सौरूप के हम बात कर रहे हैं लेकिन यजे तस्वीरे हैं माच चामुंडा के दर्वार से आप देख रहे हैं जहां माता के दर्शनों के लिए बड़ी संख्यामे भक्त मंदिरों में पहुँच रहे हैं तो चलिए माता के अलग-अलग दर्वारों का भी आपको दर्शन करवा देते हैं सीधे रुख करते हैं हमारे संबात दाता यहां से जुड़े हुए हैं मेरी सहयोगी शुभांगी सिंग मिश्रा इस वक्त राजधानी भोपाल के माता के एक दर्वार में खड़ी हुई है सबसे पहले शुभांगी में आपके पास ही आना चाहूँगी इस वक्त किस दर्वार में माता के आप खड़ी हुई हैं और तस्वीरे जरा हमें दिखाईएगा क्योंकि लंबा इंतजार करना पड़ा इस नवरात्र के लिए दो साल हमने कोरोना में बिता है और आज कितना उत्सहा भक्तों में माता के दर्शनों के लिए बिल्कुल जया आप देखे तस्वीरे तो मैं आपको दिखाऊंगी लेकिन सबसे पहले दर्शकों को बता दूँ कि नवरात्री की धूँ वापस लोटाई है नवरात्र आ चुके हैं मातारानी की आराधना का उपासना का जो दिन है वो आ चुका है और अब 9 दिनों तक माधिशक्ती माभवानी की पूझा अर्शना लोग करेंगे और आज का जो जया क्या बताऊं मैं आपको जो वाता वरण है जो अदभुत अनुभूती हो रही है उसको मैं बया नहीं कर सकती इसक्त मैं काली गाट मंदिर पर मौझूद हूँ भूपाल के काली गाट मंदिर और मैं तस्वीरे दिखाना चाहूँगी यहां आरतीं शुरू हो चुकी है मेरे सायोगी से कहूंगे कि आप तस्वीरे दिखाएं यहां देवी मा की आरती शुरू हो चुकी है और भक्तों में उत्सा आ जाया मैं आपको कहूंगी पूरे दो साल का इंतजार जो भक्तों ने किया है इस बार नवरात्री की जो धूम है वो लोट आई है भक्तों में उत्सा है सुभा से ही मातारानी के दर्बार में हाजरी लगाने पहुँच चुके है अपनी अपनी मनों कामनाय लेकर और मा वैसे तो हर दिन मा का होता है लेकिन यह नवरात्री के नौ दिन मा आदिशक्ति भवानी के जो उपासना के आराधना के दिन होते हैं इसका अलग ही हम कहेंगे कि एक अलग ही खुशी भक्तों को होती है इन नौ दिनों में और तस्वीरों के माध्यम से दिखाएंगे अगर हम बात करें आज मा के स्वरूप की वैसे तो आज पहला दिन है नवरात्र का मा शेल पुत्री यानि परवत राज हिमाले की पुत्री शेल पुत्री का आज दिन है और मा के दरबार में जहां हम इस वक्त मौझूद है भक्तों में आप उत्सा देखें भक्तों की भीड आप जाया देखिए ये वो भीड है जो ये बात बया कर रही है कि पूरे दो साल के इंतजार के बाद अब नवरात्री का पर्व एक बार तर धूमधाम से मनाया जाएगा माता रानी के सेवा पूजा में कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगा बिल्कुल एक बार माता रानी के भी दर्शन शुभांगी हमारे दर्शन को करवा दीजे जो भक्त इस वक्त घर में बैठे हुए हैं जो मा काली के दर्वार में नहीं पहुद सकते मैं चाहूंगी कि आप अपने कैमरामेंन से कहिए कि मा के दर्शन भी करवाईए ये इशार्ती जो हो रही है उसका लाब हम भी उठाले जरा दर्शन करवाएंगे और हमारे जो दर्शक है वो बिल्कुल मातारानी के दर्शन करेंगे भव्य आरती मातारानी की शुरू हो चुकी है पिल्कुल तो देखिए रागधानी भुपाल के काली घाट की सीधी तस्वीरे इस वक्त आप मेरी सयूगी सुभांगी के जरिये देख रहे हैं और देखिए आप बड़ी संख्या में भक्तों को देख सकते हैं जहां सुभा सही भक्त मा के दर्शनों के लिए पहुच रहे हैं चलिए शुभांगी बने रहेगा जरा हमाच